कि अभी प्राइज के बारे में ठोड़ा डिसकस कर लेते हैं कि अभी आपको मन पसंग में ठीक है कुछ लफडा तो नहीं होगा पंचर मंचर कुछ भी नहीं अगर हमारी जिम्हारी कुछ तुम्चर हो लफडा हो आप कोल कर देना है तो मुझे आप दो एलमेट दे दीजिए और इसकी चावी दे दीजिए ठीक है और डिपोजिट कितना परण बरना पड़ेगा और बढ देता हूं तो जर्ट कितना है ठीक है वेलकम बेक तू माइ चैनल दोस्तों अभी फिलहाल मैं हूं जैसल मेर सीटी में और अभी हम जाने वाले हैं रहाने हैं और यहां से मिन बाइक किया है मेरे साथ है राना भाई से मैंने बुलेट बाइ तो 800 पर ही ले जा रहा हूँ पिर अब आप आप आओ तो साहे थोड़ा बहुत भाव आगे पीछे हो सकता है और सीजन रहता है ठीक है फोर्ट से किता दूर है फोर्ट के गेट के सामने है तो आप सर्च करो के सीवा बाइक तो आपको गूगल पर भी मिल जाएगा तो हम चले करेंगे सिदा सेंद्यून सेंद्यून की तरफ वह देखो आप संसेट मलब उदर होने वाला है अभी हमें 20 किलोमेटर जाना है और हमारी यह बाइक है बुलेट देख लीजे चलते हैं जल्दी से उस तरफ और दिखाते हैं आपको यहां से फटी भाई किलोमेटर होता है टोटल और मुझे लगता है एक गंटे का समय लगता है तो यही कुछ माज रहा है चलके दिखाते है आपको मजा आए गया चे है कि अजय मार्च आवा जेसल मेर अभी पुछ लग रहा है कि जेसल मेर जा रहे अभी तक अब दो दीज से तो आजसा कुछ पिल नहीं आ रहा हूँ था उस्ता भॉरिक लग रहा था लेकिन अभी लिए मेर लग रहा कि जेसल मेर राय तो अपसी जगें यहां पर वेलकम हो रहा हमारा तो चल के देखते हैं जोल दमाकों से आपका स्वागत किया जाता है रिजॉट में जाने से पहले तो अभी चलते हैं अंदर और आज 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 सेंट्यूद के दोरों में ओके भाई बुलावा आगे हैं यहां पर प्रोग्राम चालो हो गया है कल्चरल प्रोग्राम जिसमें डांस और यहां के फॉक सॉंग सुनाई जाते हैं तो हम चलते हैं वहां पर और चाय कोफी स्रीज सब वह सता है नमस्कार सर वह करने पेस करने जा रहे हैं वेलकम सौंग केसरिय वाला हुँ साजन आयार है सकी मैं कई करा मनिवार्य थाड़ बरूग जिमों तीये मों को जिए मों पूदर इगला अदे गयों रही है में नहां में जोले जगेड़ा खरी, ये लेल मामरे चले तेरे जजाँमा, रंगेड़ा खरी लोलेल मामरे चले तारे जजाँमा लंधी लंधी झाल झाल जजढ झाल गजस्तानी शाण कर दो के भाई हमारा जो कल्चरर प्रोग्राम था नाइट में यहां पे घाना डांस और यह सब तो अभी पुरा हो गया है अभी हम लोग थोड़ी दिर में खाना खाएंगे और हमारा जो कोटेज हैं स्विच केम्प हैं वो इधर है सामने ही आपको साहिद नाइट में दिखन आपको आपको आराम से यह जो प्रोग्राम होता है आट से दसबजे तक होता है उस्तक्ष सपराऊदलर्ट में अलएक्ष सब्सक्राइब के लिए्ट नेवाला सबसे पहले स्विटर में तो स्का मज़ा कुछ और ही होता है दूसरी भी पार् horizontally थे लेकिन उसका तो मैं वाला है दो तीन सबजी और रोटी यह सब मिल जाते हैं ओके दोस्तों खाना भी आ चुके हैं रात के नौ बजे हैं हम लोग थोड़ा जल्दी प्रोग्राम कर रहे हैं क्योंकि हम लोग बहुत दिन से थके हुए इसलिए तो अभी खानावाना आगे हैं खाके हम लोग सो हैं उदर दिखाओ हमारा टेंट दिखाओ उदर हमारा टेंट है तो उसके बाहर ही बैठके हम लोग खाना खा रहे हैं तो कापी ज्यादे मजा आ रही है फुल इंज्वाइगा आज की नाइट जबरदस्त अमेजिंग है चुबह के से बज के 10 मिनट हुए हैं हम लोग तयार हो गए और अभी जा रहे हैं जीफ सपारी और सुबह का संराइज देखने के लिए तो हमारे गाड़ी बाहर तयार है चलते हैं बाहर चल करके दिखाते हैं कि वह बाहर अभी अंदेर है तो थोड़ी देर में जैसे चलो कि ओके भाई हाइवे छोड़ दिया है और अब हम कच्चे रस्ते पर गाड़ी उतर गए जैस्ट कैंप से मुझे लगता है एक से डैट किलो मट के बाद हम रोड से उतर करके शिधा कच्चे रस्ते से निकल गए है तो ऐसा गुत प्रस्तर दिखता है कि अग्या गुट बानिंग अवरिवान हम परूच गे हैं सम डेजट के धोरों में और हमारी जिप्सी यहां पर भॉसम ठंडा इसलिए तो पीछे ही उंट है और जीप इदर ही है सामने है चाई की होटल है तो हम सब लोग यहां पर इंजोई करने वाले हैं और अभी यहां पर से अच्छानक गाड़ी नीचे आएगे फिर उपर जाएगे फिर नीचे आएगे फिर उपर जाएगी तो लेस्ट गो पहलना चाही पीते हैं फिर एंजोई करते हैं अज बहुत जादा मजाने वागे लास्ट में आपको बताता हूं कि हमारे जो प्रोग्राम था प्रोग्राम था जाएगे लास्ट में आपको बताता हूं कि बहुत बढ़िया यार ऐसर ना जारकां देखने लोग लेगा हूं कि हमारी सफारी खतम हुई उट सफारी केमल सफारी यह सतार भाई है इन्होंने हमको उट पे गुमाया काफी ज्यादा और हमारे फोटोग्राफर भी बन गे थे तो सतर भाई अपका थैंक्यू हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ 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 है आ है कर दो दो कर दो सुब्हें सुब्हें हमने यह चालू कर दो यह ने अट्रेश से देञे हैं अट्रेश्स काई प्रेश है वह मैं गोड़ अट्रेश्स के प्रेश्स ब्रेश्स की अट्रेश्स सर्फुचरभब दफारा मैं पोटल पानी डेमरा सब आई तेल जट लग रहा भाई अचा अचल मोज यहां होती है वो देखो उदर केमल सफारी कर रहे हैं और हम लोग किते हो यहां पर हम रुके आगे हैं The Marwar Camp & Resort हमारी जिफ्सी वापिस यहां पहुँच चुके है Desert Safari जबरदस अचाँ जबरदस अचाँ सुबह यहां से निकाला था और अमेजिंग जरनी थी यह जीफ सपारी चैमल सपारी यह हमारी जीफ थी और हमने कोशिश की कुछ सोट आपको दिखाने की अचाँ हदीद भई और यहां इनका जो स्टाफ है वह भी बढ़िया है और अधित भाई का नंबर आप बोल दीजै अब कभी भी फॉन करके भी इनको पूश सकते हैं और यहां पर जीफ सपारी वगयरा सब कुछ आपको फूल एंजोए सब कुछ है तो आप आराम से यहां पर अच्छी जगह है और फिर भी मैं आपको चल करके दिखा देता हूं अंदर एक बार फिर से नाइट में दिखाया लेकिन फिर से एक बार विजिट करा देता हूं कि यह यहां से जो एंट्री है यह सीधा जाता है जहां पर फॉक कल्चर होता है अलब म्यूजिक वगरा डांस और वहां पर बैठने के अच्छी जगह है तो यह सब प्रोग्राम होता है अभी प्राइज के बारे में थोड़ा डिसक्स कर लेते हैं जनरल यहां पर होता कैसे है क्या होता है तो अधित थोड़ा बता दिए अभी तो नॉर्मल सीजन में 25 रुपे कपल करस्में सब रहता है पेकेज में केमल राइट डांस डिनर नाइट सब्सक्राइब हो रहता है अच्छा जीप सपारी का अलग रहता है ठीक है और फिर जब सीजन होती है तब सीजन मैं रुके वो भी आपको थोड़ा टूर करा देता हूं और फिर हम चलेंगे आगे यहां पर हमने रात को खाना वाना खाया और अमारी यह जो गुलेट इदर पड़ी है रूम नंबर बान थर्टी फाइच चलते अंदर इसमें देखो सामने बैठने का तबी एक गैलरी जैसा ही बना हुआ है और अंदर का नजार कुछ ऐसा है हमारा सामान तो सभी दर उदर बिखरा होगा काफी बड़ा रूम है यह देख लीजे ठीक है और इसके साथ में अटेच टोइलेट बातरूम भी है यह देख लीजे सकते हैं तो यह हमारा टेंट है और यहां पर आपको एक चार्जिंग का पॉइंट पंखा और यह सब मिल जाता है और बाहर का व्यू कुछ ऐसा है वापिस दिखा देता हूं हमारे बात्सा की बाइक यहां खड़ी है करभ कर दोपै करते हैं तो यह लिए यह नुआ नख सकते हैं तो यह नहीं तो फिसके सी जाओं है आप है